जिला बरेली की तहसिल मीरगंज से बरेली पहुंची साइकल यात्रा का हुआ बड़ा स्वागत बरेली रामपूर में शुरू ही सपा की साइकल यात्रा रविवार को मीरगंज से नेता प्रतिपक्ष राम गोविंद चौधरी ने ज़ंडे दिखा कर रवाना किया साइकल यात्रा के बरेली पहुँचने पर सपाईयों ने जगे जगे स्वागत किया यात्रा यही रात्री विश्राम करेगी सौमवार सुभे यहां से शाजापुर के लिए प्रस्थान करेगी मीरगंज से चलकर साइकल यात्रा फतिगंज पश्चिम धनेटा दतिया जुमका चोराहा जौनपूर सीबी गंज मेनी बाइपास मोड कर्मचारी नगर इजट नगर होती हुए डेली पार चोराहे पहुची डेली पार से यात्रा तुलाशीर पूर सुरीश शर्मानगर चोरा सुरेश गंगवार तबस्सुम खान शालेनी सिंग आदी मौजूद रही आपको बता दे रामपूर से सपा साइकल यात्रा के रातरी विश्राम का इंतजाम विसल पूरोड इस्थित बराकर में किया गया था जिम्यदारी सपा की महानगर टीम को सौपी गई थी शाम को लाद्यक्षागम मौरे का कहना है कोई बद इंतजामी ही नहीं थी जो थोड़ी वो समस्या थी सही करा दी गई रामपूर से चली आतरा का जोरो सी हुआ स्वागत लखनों पहुँचने पर किया गया आपको बता दे मानने विधाक सुल्तान बैग 119 विधान सभा मेरगंज के ग्राम कुलडिया में सुदेश पाल सिंग पूर प्रमों के 119 विधान सभा मेरगंज के माजूदगी में एक बैठक संबोदित की इस बैठक में मौजद भुपेंदरी शर्मार इजवान चांद का अनवर का नवाब हसन इस्रार का दिवा करतेज राम रहमत हजारी मुक्तार अंसारी अर्बास खान ने कहा कि शाक असलम का शामलान कशप अनवर हुसेन अंसारी अंतराश्ट इमाना वधिकार असोसीेशन जनरल सेक्रेटरी मीडिया प्रभारी बरेली आदी मौजुद रही अनवार हुसेन समाधता बरेली की रिपोर्ड ये जो समाजवादी पार्टी की दूरेली निकली है और इस जिस तरीके से रुजान चल रहा है हमारे दोर मानिये बिदायक जी के माद्यम से इसमें आपका क दायक जी ने उसको रवाना किया उसमें लगबग 600-600 समाजवादी पार्टी के मजबूत कारी करता साथ में थे और उसको लेके लोग बरेली तक गए थे और बरेली के बाद जो साम को उनका इस्टेफ नहीं बरेली में हुगा था